हाँ जी, आज की हमारी प्रिपरेशन का लेक्चर डे 57 इंटरनेशनल रिलेशंस का लेक्चर, जिसमें हम एशिया के रिलेशंस की बात करेंगे, इंडिया और एशिया के मतलब अलग-अलग कंट्रीज के रिलेशन की बात। सो बेसिकली ये जो आपके लेक्चर्स हैं, ये तीन लेक्चर्स जो हैं, जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं सबसे पहले एशिया की, फिर आपके अफ्रीका, उसके बाद अमेरिका। ये तीन जो लेक्चर हैं आपके, इन तीनों लेक्चर्स में मैं आपको एक बेसिक आउटलाइन देने वाला हूं कि आपको किस पर्सपेक्टिव से रिसर्च करनी है, कैसे। मैंने आपको जैसे बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया था कि हर साल ये जो आप सब्जेक्ट हैं ये आपके एक तरीके से Current Affairs बेस्ड हैं। तो आपने प्रीवियसली जो थोड़ी बहुत रिसर्च करनी है, चाहे नोट से करनी है, चाहे जो इंटरनेट से करनी है, ठीक है, इंटरनेट से प्लस लगातार जो आप उसके बाद Editorials पढ़ोगे, उसके थ्रू आपने किन किन कंट्रीज के ऊपर मेजर फोकस रखना है, कैसी पॉलिसीज, कैसे पॉइंट्स आपने बना के रखने हैं। तो आज एशिया का शुरू करने लगे हैं, तो एक अलग से टॉपिक अपने जो भी आप नोट्स की फाइल बनाओगे, इसमें मैंने आपको कहा था का एक पूरा सेगमेंट हो गया, और एशिया के सेगमेंट के अंदर किन कंट्रीज को कवर करना है और किस पर्सपेक्टिव से, क्योंकि आपस में लिंक करके भी आपको क्वेश्चन समझने हैं, उस सारी चीज के बारे में आपको आज के लेक्चर में बताने वाला हूं, ताकि इसके बाद आप अपनी रिसर्च शुरू कर पाएंगे। ठीक है, तो बात करते हैं सारी कंट्रीज की। सबसे पहले बात करते हैं, हाँ, <clears throat> चलो, हाँ जी, सबसे पहले बात करते हैं जो हमारे इमीडिएट, जिसे हम अपना नेबरहुड मानते हैं, यानी कि इंडिया के जो आसपास की कंट्रीज हैं। देखो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से, इस कारण इन कंट्रीज के बारे पढ़ना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक चीज और बता दूं, देखो जितना भी हिस्टोरिक कंटेक्स्ट है, हिस्टोरिक कंटेक्स्ट कहां से लेना है, इनमें से ज्यादातर कंट्रीज के साथ जो हिस्टोरिक कंटेक्स्ट है, आपको रिसर्च किस किस फील्ड में करनी है, पहले तो मैं आपको चलो वही लिखवा देता हूं। देखो आपको कंट्रीज का इंडिया और इन कंट्रीज की आपस में हिस्ट्री कैसे रही है, एक हिस्टोरिक कंटेक्स्ट, कब रिलेशन शुरू हुए, रिलेशंस कब अच्छे थे, कब बुरे हुए, ऐसे सारे कंटेक्स्ट अगर कभी अच्छे हुए कभी बुरे हुए, वो सारा कंटेक्स्ट, हिस्टोरिक कंटेक्स्ट आपने लिख के रखना है। दूसरी चीज जो है वो है कि हमारी कंट्री और इनकी कंट्री, जो भी आप कंट्री की हम बात करेंगे, उनके बीच में पॉलिटिकल रिलेशंस कैसे हैं, मतलब हम किस लेवल पे बातचीत करते हैं, कितनी फ्रीक्वेंटली हमारे लीडर्स विजिट करते हैं, लास्ट टाइम कब विजिट किया, क्या हमारे लीडर को उन्होंने कोई अवार्ड से सम्मानित किया हुआ है, ऐसी सारी चीजों के बारे में हमें पता होना चाहिए। और लगातार बिल्कुल चिपका चिपका के नोट्स मत लिखना हर कंट्री के लिए, जगह छोड़ छोड़ के लिखना, क्योंकि जब भी कोई नया पॉइंट, कोई नई वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आएगी उस चीज को ऐड करते जाना है। तीसरी चीज है इकोनॉमिक कंटेक्स्ट, ठीक है, ये इकोनॉमिक रिलेशंस कैसे हैं। इकोनॉमिक रिलेशंस के अंदर लॉन्ग टर्म में आपने जो लेटेस्ट फिगर्स होंगी, सबसे पहले तो दोनों कंट्रीज की जीडीपी के साइजेस क्या हैं, मतलब जो भी जो कंट्रीज की बात करोगे, उसके बाद दोनों के अंदर ट्रेड कैसा चल रहा है। ट्रेड का मतलब है कि हम कितना उनसे इंपोर्ट करते हैं, वो हमसे कितना सामान मंगाते हैं, यानी कि इंडिया कितना एक्सपोर्ट करता है, ठीक है। उसके अलावा कौन सी कौन सी आइटम्स के ऊपर मेन फोकस है कंट्रीज के बीच में, कि मतलब कोई स्पेसिफिक आइटम्स हैं जो हम आपस में इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं या कैसा वो है। जैसे <clears throat> ये इराक और ये सारी कंट्रीज के बीच में हम तेल बहुत ज्यादा मंगाते हैं इनसे, तो ऑब्वियसली हमारी इस चीज से अगली चीज जो निकल के आएगी ऑब्वियसली, मतलब फिर कैसी चीजों के ऊपर आप और भी रिसर्च करोगे। अगर वो जो भी, अगर कोई स्पेसिफिक आइटम है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया ये इराक की सारी एरिया का ऑयल का, तो यानी कि ये जो सारी की सारी कंट्रीज हैं ये कहीं ना कहीं रोल प्ले करती हैं हमारी एनर्जी सिक्योरिटी में, ठीक है। तो एक स्पेसिफिक डायमेंशन भी हो गई जिसके अंदर आपको कभी इस स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बिना कंट्री को रेफर किए हुए एक ब्रॉडर कंटेक्स्ट में हमारी एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर लेट्स सपोज क्वेश्चन आ जाता है, तो आप उसके अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का एक पॉइंट उठा के लिख सकोगे। तो इस कंटेक्स्ट से भी सोचना है कि हम इस कंट्री के ऊपर किस चीज के लिए, कौन सी चीज के लिए मतलब वल्नरेबल कहाँ से हैं, तो वो हमारी सिक्योरिटी का क्वेश्चन बन के आ जाए, चाहे एसए के अंदर कोई क्वेश्चन आ जाए या आपके इंटरनल सिक्योरिटी का क्वेश्चन बन के आ जाए, ये तीनों के सब्जेक्ट के अंदर ये सेम क्वेश्चन बन सकता है। एनर्जी सिक्योरिटी तीनों का टॉपिक बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसी आइटम्स को इस कारण फिगर आउट करना जरूरी है। इसी कारण मैं इतने छोटे लेक्चर में हर कंट्री को कवर नहीं करूंगा। और ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको पहले बताया, यूपीएससी में आपको भी उतनी मेहनत ही करनी पड़ेगी जितनी मैं आपको क्लास के अंदर अगर गाइड कर रहा हूं, तो उसके आगे की मेहनत आपको भी करनी है, तो सारी स्पून फीडिंग नहीं है। तो एक चीज यहाँ पे अब मेहनत करने के लिए जो मैं आपको दे रहा हूं वो आपको पूरी तैयारी करके आनी है। इसके अलावा देखो, अब क्योंकि दुनिया में इन्वायरमेंटल कोऑपरेशन भी बढ़ती जा रही है, कोई इन्वायरमेंटल एंड एग्रीकल्चर दोनों चीजों को हम एक साथ कवर कर लेंगे क्योंकि बहुत सारे इनिशिएटिव्स नहीं होंगे। तो एक तो उनकी कंट्री में अगर कुछ यूनिक वो कर रहे हैं, यूनिक इनिशिएटिव्स, ठीक है, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल में बताऊँ, यहाँ पे ये छोटा सा देश इजराइल है। इजराइल और इंडिया मिलके एग्रीकल्चर के ऊपर बहुत खास इनिशिएटिव के ऊपर काम कर रहे हैं। सऊदी अरेबिया का अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ, सऊदी अरेबिया ने अपना खुद का, उसका हमारे साथ कुछ लेना ज़रूर ज़रूर वो नहीं है। सऊदी अरेबिया ने अपना एक खुद का ग्रीन इनिशिएटिव शुरू किया है, जहाँ पे वो सारे रेगिस्तान को ना हरा करने पे लगे हुए हैं। समुंदर से पानी निकाल निकाल के वो इरिगेशन फैसिलिटी सेटअप कर रहे हैं और बहुत बड़े स्केल पे वो ग्रीनरी फैला रहे हैं। तो देखते देखते अगले 25-30 साल में उनका प्लान है कि ज़्यादातर रेगिस्तान की जगह उन्होंने ग्रीन फॉरेस्ट ले आना है। ठीक है? तो बहुत ही विजनरी प्लान है <clears throat> अगर काम कर जाता है। तो ऐसी जो चीज़ें हैं, कुछ उनके जो यूनिक इनिशिएटिव्स हैं, कहीं पे क्योंकि हम उन एग्ज़ाम्पल के तौर में या एनवायरनमेंट के पेपर में यूज़ हो जाए। तो इस तरीके से देखो, यही रिसर्च आपको काम आएगी अलग अलग सब्जेक्ट्स में काम करने के। इसीलिए यहाँ पे ये सारे देशों के ऊपर आपको काम करना ज़रूरी है, ठीक है? वैसे ही जैसे इसराइल और इंडिया का मैंने आपको बताया, हम एग्रीकल्चर में मिलकर बहुत काम कर रहे हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा फैक्टर है, आप पॉइंट्स भी लिख सकते हो उनके। जैसे अगर मैं आपको इसराइल बताऊँ, देखो इसराइल भी एक मेजर प्रोड्यूसर है वीट का, <clears throat> ठीक है, और इंडिया भी है। पर अब दोनों की वीट प्रोडक्शन में देखो, इंडिया के अंदर वीट प्रोडक्शन आपकी ये जो बेल्ट है आ, <clears throat> ऐसे थोड़े से नीचे को ऐसे आपकी पंजाब, हरियाणा, उत्तर उत्तर प्रदेश, यहाँ पे सबसे ज़्यादा वीट उगाई जाती है। सबसे ज़्यादा जो पर एकड़ प्रोडक्टिविटी है वो पंजाब की है। पर पर एकड़ जो पंजाब की प्रोडक्टिविटी है ना, इजराइल एक सेमी एरिड कंट्री, पूरी की पूरी सेमी एरिड कंट्री है, ज़्यादातर रेतीली कंट्री है ये, ठीक है, डेजर्ट ये बॉर्डर करते हैं इसे, तो ज़्यादा पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है। पर अगर पर एकड़ के हिसाब से देखोगे ना, पर एकड़ में इजराइल हमसे तीन गुना ज़्यादा उगा रहा है। मतलब इंडिया में पंजाब की पर एकड़ प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा है, पंजाब से भी तीन गुना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है इसराइल की। इसी कारण हम इसराइल की मदद लेना चाहते हैं इंडिया का एग्रीकल्चर सुधारने में। तो इसराइल के एग्रीकल्चर इनिशिएटिव्स को लिख के रखिए ये सब कुछ। जिस दिन आपने ये सारे नोट्स इस तरीके से बनाने शुरू कर लिए और एक साल जो भी पॉइंट आया, कहीं हमने एक दिन शायद let's suppose सिर्फ़ Current Affairs Prelims के अकॉर्डिंग पढ़ा है या कोई एडिटोरियल अखबार में आपने देखा, एक साल अगर आप ये लगातार करते रहोगे ना, आपके ऐसे नोट्स बन के निकलेंगे कि।
आप जब पेपर में जाके बैठोगे ना, आता होगा Mains का क्वेश्चन, हो ही नहीं सकता। Mains यहीं पे प्रिडिक्टेबल हो जाता है, क्योंकि अगर आपने मेहनत की है ना Mains के लिए, Mains की मेहनत जाया नहीं जाती, क्योंकि Mains आपके हाथ में है लिखना, और कहीं ना कहीं वो घूम फिर के आपको क्वेश्चन जुड़ते हुए दिख जाते हैं। Prelims में प्रेडिक्टेबिलिटी इसलिए मुश्किल है क्योंकि Prelims अपने आप में बहुत वाइड है, कुछ भी आ सकता है, आपके हाथ में कुछ नहीं है। Mains में आपके हाथ में है आपने कौन से पॉइंट्स लिखने हैं, कैसे रिप्रेजेंटेशन करनी है। तो जितना वाइड एरे कवर करोगे उतना ज्यादा बेटर आंसर निकल के आएगा। तो ये सारा साल आपको रोज स्टार्टिंग में देखो, जब अभी पढ़ रहे हो तो ऑब्वियसली दो दो तीन तीन घंटे भी लग सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी तो पहली बार इस सब्जेक्ट के सारे नोट्स बनाओगे तो ऑब्वियसली टाइम भी लगेगा। पर जब लॉन्ग टर्म में रिवाइज करने आओगे, ये रोज पंद्रह मिनट की बात भी नहीं है, सारे के सारे नोट्स आपके अपने आप ही रिफ्रेश होते जाएँगे। तो मतलब पहला एक महीना ये लगेगा रोज टाइम, पर उसके बाद ये अपने आप ही सेटल डाउन होने लग जाएगा। <coughs> और इस तरीके से तो बेसिकली एक ही दिन में सारे नोट्स बनाने जरूरी नहीं, ऑब्वियसली आप थक भी जाओगे रिसर्च करते हुए। दिन बांट लो, रोज एक पूरा का पूरा जो आपको मैं एरियाज करने लगा हूँ, पूरे एरिया की उसकी रिसर्च कर रहे हैं ना, ऑब्वियसली लेक्चर चाहे आगे भी चले जाए, हम पीछे पीछे रिसर्च करते आ जाना, तो तब भी बात बन जाएगी। बस रोज काम करना वो जरूरी है, ठीक है। अब सबसे पहले इंडिया के नेबरहुड की बात करता हूं, ठीक है। ठीक है, हाँ, अब सबसे पहले इंडिया की नेबरहुड की बात करता हूँ। देखो हमारे नेबरहुड में है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, अगर मैं यहाँ कश्मीर के एरिया से लगाऊं, ठीक है, यहाँ पे पहले आप गलत था, मैंने अपनी तरफ से लाइनें बना कर, श्रीलंका और मालदीव, ये सारे हमारे, मतलब म्यांमार भी है हमारा नेबरहुड, पर मैं उसे एक अलग कंटेक्स्ट में पढ़ाना चाहता हूँ, इस कारण मैंने उसे अलग कर दिया। <laughs> ये सारी कंट्रीज, अफगानिस्तान को जोड़ के इसे हम सार्क जो ऑर्गेनाइजेशन है, आगे जाके ऑर्गेनाइजेशन भी पढ़ेंगे, South Asian Association of Regional Cooperation, <clears throat> उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। इस कारण ये सारे एरिया के ऊपर, ये हमारा इमीडिएट नेबरहुड है। हमने नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी भी पढ़ी थी पिछले लेक्चर्स में, तो वो पॉलिसी के चलते हुए जो सार्क के सारे देश हैं, यहाँ पे आपको ये सारा एनालिसिस करना जरूरी है, कौन सा देश हमारे लिए हिस्टोरिक कंटेक्स्ट क्या रहता है, जैसे नेपाल और इंडिया के let's suppose relation historically कहाँ पे ऊपर गए, कहाँ पे, हर चीज लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ मेन पॉइंट डेकेड्स में देखो। हमारे लिए 50 और दो दो डेकेड्स जोड़ के एक साथ देखो, 50 60s का टाइम कैसा रहा, 60 70s ओवरऑल करते करते, और आज कहाँ पे रिलेशंस, ठीक है। और उसके अंदर जो बस इंपॉर्टेंट कुछ मूवमेंट्स हुए हैं। ये आपको विकीपीडिया के ऊपर भी डिटेल्ड हिस्टोरिक इवेंट्स मिल जाएँगे कि कहाँ ऊपर गए हैं कहाँ नीचे। वो बहुत बड़ा होगा, उसे शॉर्टन करके छोटे से कंटेक्स्ट में लेके आना है। <clears throat> उसके अलावा, अच्छा सॉरी एक कंटेक्स्ट में भूल गया, वो है आपका स्ट्रेटेजिक, जिसके अंदर हमारी मिलिट्री अलायंसेस कैसी हैं, कोई मिलिट्री एक्सरसाइजेस हम एक साथ करते हैं, हम इन्हें कोई वेपन बेच रहे हैं, ये ये कोई हमें वेपन बेच रहे हैं, या इवन कहीं से कोई मिलिटेंसी का थ्रेट है, ठीक है, जैसे पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, यहाँ पे हमें मिलिटेंसी का भी थ्रेट रहता है। उसके बाद कोई ड्रग प्रॉब्लम है, जैसे कि दोनों साइड से हमारे नेबरहुड में हमें ड्रग इशू हमेशा उगाए जाते हैं, तो इंडिया में ऑब्वियसली ड्रग्स का इनफ्लो अपने आप ही बढ़ जाता है। तो ऐसी सारी चीजों का कंटेक्स्ट आपने रिसर्च करना है, ठीक है, ये सारी चीजें। अब ये <clears throat> जितनी भी आपकी ये कंट्रीज हैं, अफगानिस्तान देखो आपको पता है कि तालिबान की रिजीम सडनली पावर में आई थी, ठीक है, अमेरिका को मुँह छुपा के भागना पड़ा था 2021 में। तो ये उसके बाद अफगानिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, क्या अफगानिस्तान अभी भी स्टेबल है, इंडिया के अंदर कितना डायस्पोरा है अफगानियों का जो इंडिया के अंदर रह रहा है, प्लस अगर आप अभी भी देखो अभी भी वहाँ पे जो हमारी कुछ कम्युनिटीज हैं, जैसे जो सिख गुरुद्वारा है वहाँ पे अटैक हुआ था, फिर इंडिया को रेस्क्यू करना पड़ा था, ठीक है, तो ऐसे हमारी माइनॉरिटीज, तो हम एक कॉलम और बना लेंगे कि कम्युनिटीज, एक और कॉलम सोशल बन सकता है, सोशल के अंदर आपकी कम्युनिटीज आ गई, तो माइनॉरिटीज कहाँ पे कौन सी थ्रेटेंड है, खासकर जो हमारे इंडिया की माइनॉरिटीज हैं, जैसे मैंने आपको सिख गुरुद्वारा का अटैक के बारे में बताया, उसके बाद वहाँ पे ऑपरेशन हमें, हाँ, तो हमें रेस्क्यू ऑपरेशन वहाँ पे कैरी ऑन करना पड़ा था। तो ये सारी चीजें इस तरीके से आपने लगे। देखो श्रीलंका, वहीं पे अगर दूसरे साइड पे मैं आपको श्रीलंका का भी एग्जांपल बताऊँ, श्रीलंका में क्राइसिस पैसे का बहुत टाइम से अब चलता आ रहा है और श्रीलंका अभी तक दोबारा स्टेबल नहीं हो पाया। इससे पहले भी उस हिस्टोरिक कंटेक्स्ट भी बताऊँ तो पहले हमारे, हम उनके सिविल वॉर में भी इन्वॉल्व हुए थे, हमने पीस कीपिंग फोर्स भी भेजी थी, हमारे प्राइम मिनिस्टर की भी डेथ जो राजीव गांधी थे वो इसी कारण ही हुई थी, ठीक है, क्योंकि वहाँ के मिलिटेंट्स ने ही अटैक किया, उन्होंने ही राजीव गांधी की किलिंग में लोगों को भेजा था। ठीक है, मालदीव्स की बात बताऊँ, देखो मालदीव्स में हम बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी कर रहे हैं, तो वो सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स भी मेंशन करोगे। मालदीव्स में एक टाइम पे कू हुआ था, हमने ऑपरेशन आपका कैक्टस कैरी आउट किया था, जिसके अंदर हमने मालदीव्स में अपने रातों रात ट्रूप्स उतारे थे और 72 आवर्स के अंदर अंदर उनकी मिलिट्री को कंट्रोल में लेके आए थे। ठीक है, तो उसके बाद जो पिछले कुछ सालों से चाइना का वहाँ पे इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है, ये भी आप फैक्टर को काउंट इन करोगे। ठीक है, उसके बाद चाइना के रिगार्डिंग, जब चाइना के लिए आप नोट्स बनाओगे, चाइना के रिगार्डिंग आपने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के बारे में लिखना है, क्योंकि चाइना क्या कर रहा है, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स क्या है, देखो चाइना ना इंडिया, देखो पूरे एशिया में चाइना को कोई काउंटर कर सकता है साइज वाइज, वो सिर्फ इंडिया है और कोई कंट्री नहीं है जो चाइना के आगे स्टैंड कर सकती है। इसलिए चाइना क्या कर रहा है लॉन्ग टर्म में, क्योंकि देखो चलो चाइना हमसे इकोनॉमी इकोनॉमी में बहुत आगे है, पर कहीं ना कहीं चाइना को पता है कि लॉन्ग टर्म में इंडिया भी ग्रो कर रहा है, हमारी पॉपुलेशन भी यंग है, ठीक है, हमारा लैंड एरिया बड़ा है, रिसोर्सेज रिच भी हैं, तो हम भी कहीं ना कहीं उन्हें चैलेंज कर सकते हैं। तो चाइना क्या कर रहा है, हमारे एक तरह से आसपास जो कंट्रीज है ना, इनके अंदर इन्वेस्टमेंट ऐसे कैरी आउट कर रहा है जो स्ट्रैटेजिक पर्पस से भी यूज की जा सके। देखो जैसे बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, थाईलैंड हो गया, सिंगापुर सॉरी श्रीलंका हो गया, मालदीव्स हो गया, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपके ओमान में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, पाकिस्तान में तो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स हैं। ये सारी जगहों पे ऐसे देखने को लगता है जैसे इंडिया को घेरा जा रहा है। ठीक है, तो ऐसी ये पूरी डिटेल्ड जो नीचे आपकी इंडोनेशिया भी हो गया, इधर मलेशिया भी हो गया, ये सारी जो कंट्रीज हैं इस तरीके से लग रहा है इंडिया को घेरा जा रहा है। इस पॉलिसी को नाम दिया गया है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, के इंडिया को कंटेन करने की पॉलिसी एक तरह से। ठीक है, नेपाल के अंदर भी इन्वेस्टमेंट हो रही है। तो ये जो सारी की सारी चीजें, वो चाइना कहता है कि नहीं ये इंडिया के खिलाफ नहीं है, पर ये सारे के सारे या तो चाइना पोर्ट्स बना रहा है यहाँ पे, ठीक है, या आपके रेल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर्स बना रहा है, ठीक है, वो इस सेंस में बना रहा है। और वो दिखने में ऐसा लगता है कि चाइना, देखो जैसे श्रीलंका के अंदर इन्होंने हम्बनटोटा पोर्ट बनाया, श्रीलंका के लिए वो इतना महँगा पोर्ट बना कि श्रीलंका उसका कभी कॉस्ट नहीं पे कर पाया। जब वो कॉस्ट नहीं पे कर पाए तो चाइना ने टेक ओवर कर लिया उस पोर्ट को 99 इयर्स की लीज पे। अब उस पोर्ट के ऊपर आज तो चाइना कह रहा है कि नहीं हमारे लिए ये सिर्फ कमर्शियल पोर्ट ही है, हम इसे मिलिट्री के लिए नहीं यूज करेंगे। पर जब वो खुद कंट्रीज पैसा पे नहीं कर पा रही, चाइना उन्हें किसी भी तरीके से ब्लैकमेल कर सकता है कि अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगे तो पैसा दे दो।
ठीक है, एक एग्जाम्पल हुआ भी था कि आपके चाइना की एक कम्युनिकेशन शिप जो है वो हम्बनटोटा पोर्ट आई, इंडिया ने ऑब्जेक्शन उठाई श्रीलंका को कि ये मिलिट्री बोट है, ये इंडिया के इतने पास नहीं आनी चाहिए। श्रीलंका ने पहले चाइना को मना भी कर दिया कि आपकी ये बोट नहीं आएगी, पर वो बोट फिर भी आई हम्बनटोटा में, ठीक है। और इवन उसके बाद आपके श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर तक उस बोट को वेलकम करने गए, तो ऑब्वियसली चाइना ने कहीं ना कहीं ब्लैकमेल किए होंगे रज के, तो करना भी पड़ा। मालदीव्स के अंदर गो बैक इंडिया की एक मूवमेंट काफी टाइम से बीच-बीच में एक्टिव होती रहती है। उस मूवमेंट को सपोर्ट करने वाला चाइना है। मालदीव्स के लोगों को लगातार भड़काया इस तरीके से जाता है कि इंडिया जैसे मालदीव्स के ऊपर कब्जा कर रहा है, क्योंकि इंडिया के बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स हैं वहां पे, इंडिया लगातार पैसा लगा रहा है मालदीव्स के ऊपर, पर हमारा पैसा वहां लगाने का मेन मकसद ये है मालदीव्स हमारी तरफ रहे, चाइना की तरफ ना हो जाए। पर चाइना को फिर ये इन्फ्लुएंस में एक बैरियर लगता है, इस कारण वहां पे एक चाइना फंडेड मूवमेंट है गो बैक इंडिया, ठीक है, जहां पे जगह जगह पे वो प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करवाते रहते हैं इंडिया के खिलाफ कि इंडिया की वहां पे पोजीशन स्ट्रांग ना हो, इस कारण उसे तोड़ते रहे, ठीक है। इस तरीके से ये सारा का सारा एरिया, <clears throat> ये जो आपका एरिया है, जो म्यांमार, ये सारा एरिया है, तो मतलब आपने ये बाकी कंट्रीज के ऊपर भी रिसर्च करनी है, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। अफगानिस्तान आपके सेंट्रल एशिया, ये जो मैंने ब्लू लाइन खींची है इसका पार्ट भी मान सकते हो क्योंकि वो सेंट्रल एशिया का ही पार्ट है। ये सारी ब्लू लाइन जिसमें मैंने चाइना को भी आधा डिवाइड किया हुआ है। देखो चाइना बहुत बड़ा देश है, चाइना सेंट्रल एशिया और ईस्टर्न एशिया दोनों साइड पे पड़ जाता है। इसके कारण चाइना का बहुत सारा इंटरेस्ट ये सेंट्रल एशियन देशों में भी बना रहता है और इस साइड पे ईस्टर्न एशिया उसकी मेन ज्यादातर पॉपुलेशन यहाँ पे रहती है। तो ऑब्वियसली चाइना की 90% पॉपुलेशन सिर्फ इतने को एरिया में रहती है जो मैंने लाइन ड्रॉ की है। बाकी ये सारा चाइना एक तरह से खाली पड़ा है, वो सिर्फ क्योंकि 10% आबादी है ये बाकी सारे देश में, ठीक है, वो लोग ही नहीं है वहां पे, खाली पड़ा हुआ है चाइना अंदर से। तो ये सारी की सारी चीज के लिए ईस्टर्न उसके लिए इंपॉर्टेंट है और वे, ये जो सेंट्रल है वो इस कारण क्योंकि ये सारी कंट्रीज के साथ बॉर्डर लगती है। उसके ऊपर आऊंगा, पहले ये सारा एरिया बता दूं। देखो ये Myanmar, Thailand, Cambodia, Vietnam, Laos, आपका यहाँ पे नीचे थाईलैंड, मलेशिया, सिंगापुर, तो ये छोटा सा है, यहाँ पे इतने बड़े इंडोनेशिया के ऊपर सिंगापुर लिख दिया, यहाँ पे ये सिंगापुर है, ठीक है, ब्रूनी, फिलीपींस, ये सारे के सारे जितने भी आपके देश हैं इन सबको हम एशियान या साउथ ईस्ट एशिया कहते हैं, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया। जो हमारे वाला ये सारा एरिया है, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, इस सबको साउथ एशिया बोला जाता है, ठीक है। ये सारी चीज में फर्क है। मैं आपको यहाँ पर अब कर देता हूँ, थोड़ा सा साफ हो जाता है, ठीक है। तो मैं आपको ये कह रहा था, ये साउथ एशिया है, ये साउथ ईस्ट एशिया। ये जो आपका सारा साउथ ईस्ट एशिया है, देखो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट दो चीजों के पर्सपेक्टिव से है। एक तो ये जो वियतनाम जैसी कंट्रीज है ना, इंडिया और वियतनाम के बारे जब तुम पढ़ोगे, इंडिया और वियतनाम में लगातार ट्रेड और स्ट्रैटेजिक संबंध बढ़ते जा रहे हैं। उसका कनेक्शन ये है क्योंकि वियतनाम को भी लगातार चाइना से थ्रेट है और इंडिया को भी, और इसके चलते हुए इंडिया वियतनाम में बहुत सारे इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं, हम वियतनाम को बहुत सारे वेपन्स भी सेल कर रहे हैं, ठीक है, और हमारी आपस में ग्रोइंग अलायंस है, ठीक है, क्योंकि ये वियतनाम की बॉर्डर ऊपर जाके चाइना को यहाँ टच करती है, इस कारण उन्हें भी थ्रेट है लगातार, ठीक है। और चाइना अपनी यहाँ पे सारी शिप्स से धौंस जमाता रहता है, इस कारण भी वियतनाम चाहता है कि इंडिया लगातार यहाँ पे इन्वेस्टेड रहे, तो हम यहाँ पे ऑयल फील्ड्स और ये सारी चीजों में मदद कर रहे हैं उनकी, कि हम भी इन्वेस्टेड रहे और चाइना को भी लगातार थ्रेट बना रहे, जैसे वो हमारे नेबरहुड में आ रहे हैं हम भी उनके नेबरहुड में जाएं और चाइना को भी थ्रेट बना रहे। तो इस कारण वियतनाम काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कंबोडिया जैसे देश, थाईलैंड जैसे देश जो हैं, यहाँ पे बहुत सारे एंशिएंट हिंदू टेम्पल्स हैं, तो हमारा कल्चरल टाइज बहुत पुराने हैं, पुराने हैं। इवन इंडोनेशिया में, तो यहाँ पे हमारे कल्चरल टाइज बहुत पुराने हैं, तो इन कंट्रीज के हमारे कल्चरल रिलेशंस भी हैं, ठीक है। उसके बाद मलेशिया और सिंगापुर, यहाँ पे हमारी आईएनए की फॉर्मेशन हुई थी, Subhash Chandra Bose, Indian National Army, आज हम अपनी आर्मी को आईएनए कहते हैं, पर इंडियन नेशनल आर्मी की जो फॉर्मेशन सुभाष चंद्र बोस ने की थी वो यहीं पे हुई थी, ठीक है। तो इस कारण हमारा हिस्टोरिकली मिलिट्री कंटेक्स्ट भी है। इसके अलावा ये जो एरिया है यहाँ पे, क्योंकि ये हमारे अंडमान एंड निकोबार के आइलैंड पड़ते हैं, ये जो सी का रूट है उसके हम बिल्कुल हेड पे बैठे हुए हैं, तो इस कारण हम यहाँ की सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़े तौर पर रिस्पॉन्सिबल हैं। इस कारण हम इस पूरे एरिया को डोमिनेट भी करते हैं। ये जो छोटा सा पैसेज है यहाँ पे, इसे कहते हैं स्ट्रेट ऑफ मलक्का, या मलक्का स्ट्रेट कई बार कहते हैं, स्ट्रेट ऑफ मलक्का, एक ही आएगा, हाँ, स्ट्रेट ऑफ मलक्का। ये मलक्का का जो स्ट्रेट है, क्योंकि ये इतना नैरो सा एरिया है, यहाँ पे दुनिया की बहुत सारी ट्रेड की शिप्स निकलती है, खासकर जो चाइना को जा रही हैं, चाइना से आ रही हैं। इंडिया के जो निकोबार के आइलैंड है, ये बिल्कुल क्योंकि इसके माउथ पे पड़ते हैं, हम कभी भी यहाँ पे कट लगा सकते हैं। इस कारण ये कंट्रीज के साथ और इस पूरे एरिया में हमारी कॉपरेशन जरूरी है, बिकॉज ये अगर प्रोटेस्ट करने पे आए ऑब्वियसली ये हमें रेजिस्ट करेंगे, तो इस कारण ये सारी चीज।
ठीक है? <clears throat> तो ये सारी कंट्रीज़ इसके अलावा आपके इंडिया, म्यांमार और थाईलैंड आपस में रेल और रोड का ना कनेक्शन बना रहे हैं, ताकि यहाँ से हम समुंदर से मतलब यहाँ से बिना इस समुंदर के एरिया में जाए, अपना रेल और रोड से सारा सामान यहाँ के समुंदर में भी पहुँचा सके। तो अगर कभी यहाँ पे इस एरिया को लेकर वॉर छिड़ जाती है, हमारे लिए ये एरिया तब भी ओपन रहे, इस तरीके से भी आ जाए। अगर हमने वियतनाम को कोई चीज भेजनी है, कहीं पे भेजनी है, तो इंडिया भी अपनी एक्सपेंशन कर रहा है। तो इस तरीके से अगर आप इनके रिलेशन सर्च करना शुरू करोगे, आपको बहुत सारे इनिशिएटिव्स मिलेंगे। अब एक और रिसर्च की चीज मैं आपको बताऊँ, देखो इंडिया की जो एक्सटर्नल अफेयर की मिनिस्ट्री है ना, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर, इनकी जो अपनी वेबसाइट है ministry of external affair India search करोगे, यहाँ पे हर कंट्री के ऊपर एक हिस्टोरिक ब्रीफ और जो अभी रिसेंट चीजें चल रही हैं, मतलब बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट नहीं होती, ऑब्वियसली गवर्नमेंट वेबसाइट है, पर काफी हद तक बहुत सारी इंफॉर्मेशन सरकार की अपनी वेबसाइट, इस ये वेबसाइट बहुत अच्छी है जहाँ से आपको सारी रिसर्च मिल जाती है। तो आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स पे जाओगे, ज्यादातर कंट्रीज को यहाँ पे सर्च करना शुरू करोगे बाय एरिया, वहाँ पे मिल जाएँगी आपको, और अपने आप ही आपको ये सारा एरिया दिखने लग जाएगा। ठीक है, चाइना के साथ अलग से इंडिया और चाइना, हम राइवल्स भी हैं, हम पार्टनर्स भी हैं। हम चाइना से बहुत सारे इंपोर्ट्स के लिए डिपेंड करते हैं। इंडिया इंपोर्ट ज्यादा करता है, चाइना को हम एक्सपोर्ट कम करते हैं, क्योंकि चाइना से बहुत सारे मिनरल्स, जैसे कि चाइना ना हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि चाइना से रेयर अर्थ मिनरल जैसे इंडिया को आते हैं, वो यहाँ से आते हैं। इसके अलावा बाकी चीजों में बात करूँ, जो आपकी फार्मास्यूटिकल मार्केट है, ठीक है, जो आपके ड्रग्स में एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है, active ingredient, active pharmaceutical ingredient भी कहते हैं, एक्टिव इंग्रेडिएंट भी कहते हैं, एपीआई एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, उसी के सिर के ऊपर सारी दवाई बनती है। तो इंडिया दुनिया की फार्मेसी है, हम ज्यादातर दवाइयां बनाते हैं, चाइना से बन के आते हैं। तो इस कारण ये दो चीजों के लिए, ये जो रेयर अर्थ एलिमेंट है, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, ये आपकी सारी इलेक्ट्रॉनिक मार्केट को चाहिए। जितने भी आपके फोन हैं, कोई और इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हैं, इन सबके अंदर रेयर अर्थ एलिमेंट्स लगते हैं। इन्हें रेयर अर्थ बोला जाता है क्योंकि ये अर्थ के ऊपर बहुत कम है।
चाइना इस मार्केट को डोमिनेट करता है। दुनिया की साठ परसेंट से ज़्यादा सप्लाई सिर्फ़ चाइना से आती है। तो सारी दुनिया चाइना के ऊपर डिपेंड करती है, इंडिया भी डिपेंड करता है। ठीक है, हम कोशिश कर रहे हैं इंडिपेंडेंस पाने के लिए इसके लिए, पर अभी नहीं हुई है। इस कारण सबको यहाँ से आता है। इसके अलावा बहुत सारे और भी जैसे सेमीकंडक्टर्स दुनिया में ज़्यादातर या तो चाइना से बन के आते हैं या ये छोटा सा देश है ताइवान। अब इसके कंटेक्स्ट में फिर से बीच में एक चीज़ आ जाती है, वो है वन चाइना पॉलिसी। देखो, ताइवान भी अपने आप को चाइना कहता है और ये मेनलैंड चाइना भी अपने आप को चाइना कहता है। तो इन दोनों का हिस्टोरिक डिस्प्यूट है, ये हम वर्ल्ड हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे। वहाँ पे ये डिटेल में आएगा कि चाइनीज जो पूरी लिबरेशन वॉर हुई थी, उसका क्या कंक्लूजन निकला। पर आप दुनिया में एक ही चाइना को रिकॉग्नाइज कर सकते हो, वन चाइना पॉलिसी है। तो मतलब चाइना, मेनलैंड चाइना की तर, तरफ़ से की जाती है कि या तो आप हमें मानोगे या इस ताइवान को मानोगे। तो हमारे ताइवान के साथ फुल डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है, क्योंकि हमने मेन चाइना के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन रखे हैं। तो इनके साथ हमारे सिर्फ़ एक उससे कम लेवल होता है, आपका कॉन्सुलेट लेवल, उस लेवल के रिलेशंस हैं। पर ताइवान से बहुत सारे प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर आते हैं, वो सारे के सारे के लिए ताइवान को भी रिसर्च करना ज़रूरी है। इसके अलावा जापान और इंडिया की बहुत बड़े स्केल पे ग्रोइंग अलायंस है, ठीक है, क्योंकि जैसे हम दोनों देश क्वाड जो ग्रुपिंग है उसके भी मेंबर हैं। इसके अलावा देखो चाइना उस चीज़ को काउंटर करने के लिए इंडिया और जापान मिलके एक एशिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर बना रहे हैं। ये क्या है, इसके अंदर बेसिकली इंडिया और जापान एक साथ मिलके अफ्रीका के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जहाँ पे हम एक साथ अलायंस में मिलके काम करें। इंडिया क्योंकि रिलेशंस अफ्रीका के अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ बहुत अच्छे बना के रखे हुए हैं, जापान की ट्रेडिशनल प्रेजेंस नहीं है वहाँ पे इतनी, पर जापान के पास पैसे हैं, तो वो पैसे इन्वेस्ट करने को तैयार हैं और हम यहाँ पे आपके रिलेशंस माने, तो हम एक साथ मिलके काम करेंगे तो इस तरीके से। उसके अलावा इंडिया की जो बुलेट ट्रेन है वो आपकी जापान के साथ मिलके बन रही है, जापान ने ही उसके लिए लोन दिया है, जापान ही उसके लिए टेक्नोलॉजी दे रहा है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर बहुत सारे जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, क्योंकि बहुत ही ना ट्रिकी एरिया है ये, यहाँ पे सड़कें बनाना उन्हें मेंटेन करना ना बहुत मुश्किल है। इसके लिए जो टेक्नोलॉजी है वो जापान ऑफर कर रहा है कि कैसे यहाँ पे सड़कें बनाई जा सके, तो उसके लिए भी टेक्नोलॉजी जापान, तो हमारे लिए टेक्नोलॉजी के लिए जापान बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारी जापानीज कंपनीज इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करती हैं, इसलिए जापान काफी इंपॉर्टेंट पार्टनर है। इसके अलावा एक और भी ग्रुपिंग है जिसे हम कहते हैं, एक तो क्वाड के अंदर हम दोनों पार्टनर है, एक जी फोर करके ग्रुपिंग भी है। जी फोर वो चार कंट्रीज की ग्रुपिंग है।
जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं। उसके अंदर इंडिया और जापान भी हैं जो परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं। उसके अलावा ये जो सेंट्रल एशिया है सारा, जिसमें Mongolia, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ये सारे आगे, इन कंट्रीज़ के साथ, ये जो सारे कंट्रीज़ है ना, इनके साथ ट्रेडिशनली हमारे कुछ इन्हें बहुत सालों तक निग्लेक्ट किया है, पर रिसेंट कुछ सालों में, वेरी रिसेंट, ठीक है, पिछले तीन चार साल से हम इन कंट्रीज़ के अंदर अब दिलचस्पी दिखाना शुरू कर रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई रिलेशन नहीं है, तजिकिस्तान के अंदर तो इंडिया के एयरफोर्स का बेस भी है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रिलेशन नहीं है। तजिकिस्तान के अंदर हमारे एयरफोर्स का बेस भी है, ठीक है, और ये क्योंकि पहले ये सारी कंट्रीज़ सोवियत यूनियन का पार्ट रही हैं, तो इनके साथ हमारे रिलेशन है। ये नहीं कह रहा हूँ कि रिलेशन है ही नहीं, कुछ नहीं है, रिलेशंस हैं पर उतने हाई लेवल नहीं है, उतनी फ्रीक्वेंट एंगेजमेंट नहीं है, ठीक है। अभी इनके साथ हम ज्यादातर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और रेयर विजिट्स के साथ जुड़े हुए हैं, पर लॉन्ग टर्म में अब हम इनके साथ अपने रिलेशन बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ऑब्वियसली क्योंकि हमें चाइना को काउंटर करना है। मंगोलिया के साथ कंपैरेटिवली हमारे रिलेशन तब भी हैं, ठीक है। मंगोलिया के साथ इंडिया के बहुत ही ट्रेडिशनल टाइज हैं। मंगोलिया एक लैंडलॉक्ड कंट्री, एक साइड पे चाइना पड़ता है और दूसरी साइड पे रशिया पड़ जाता है, ठीक है, तो बहुत ही लैंडलॉक्ड है। पर मंगोलिया और इंडिया ने तब भी फॉर स्ट्रेंज रीजन रीजंस अपने हिस्टोरिक टाइज हमेशा काफी डीप बना के रखे हुए हैं, ठीक है। बहुत सारी चीजें इंडिया से मंगोलिया जाती भी हैं, हमारे एक्सपोर्ट्स हैं उनके पास, पर इतने बड़े स्केल पे नहीं है और वहाँ से तो हम कोई ज्यादा चीजें मंगाते नहीं है, पर स्टिल इकोनॉमी वाइज हम एक्टिव नहीं है, हम पॉलिटिकल और सोशल इवेंट वाइज एक दूसरे के साथ एक्टिव हैं। लास्ट रीजन जो है ये आपका ये सारा का सारा, यहाँ पे हमारे स्ट्रैटेजिक रिलेशन भी हैं, जैसे मैंने आपको बताया तेल इन एरिया से काफी ज्यादा आता है। दूसरा, इंडिया का बहुत सारा जो डायस्पोरा है, इंडिया से बहुत सारे लोग इन कंट्रीज के अंदर, Kuwait, Iraq, Saudi Arabia, UAE, Qatar, ये सब कारण बहुत सारे लोग फिर अपनी फैमिलीज को यहाँ से पैसा भी भेजते हैं, तो बहुत बड़ा सोर्स है ये इंडिया के अंदर पैसा रेमिटेंस लाने के लिए। जो इंडिया के अंदर बाहर से लोग पैसा भेजते हैं ना, उसे उसे, उसे कहते हैं रेमिटेंसेस। तो बहुत सारा रेमिटेंस इंडिया के अंदर आता है इन सारी कंट्रीज के यहाँ से, ठीक है। तो ये सारे का सारा जो आपका डायस्पोरा है जो इंडिया के अंदर लगातार पैसे भेज रहा है और इंडिया के साथ जो इन्होंने रिलेशंस बना के, मतलब इसलिए इंडिया के लिए सारी कंट्रीज इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे वर्किंग पॉपुलेशन यहाँ पे है, दूसरा हमारी एनर्जी सिक्योरिटी इनसे जुड़ी हुई है। यहाँ पे एक ट्रिकी चीज ये आती है, देखो अब तो खैर सिचुएशन काफी बेटर होने लग गई है, बहुत सारी कंट्रीज़ ने पहले ना इन कंट्रीज़ की इसराइल के साथ नहीं बनती थी। सऊदी अरेबिया ये सारे नफरत करते थे। पर कुछ टाइम में जैसे कतर, यूएई, सऊदी अरेबिया, इन सबने इसराइल के साथ रिश्ते जोड़ने शुरू कर लिए हैं, ठीक है? और इस हद तक के ट्रेड एग्रीमेंट्स भी साइन करने शुरू कर दिए हैं। पर एक टाइम पे अभी भी एक टाइट रोप वॉक रहती है, क्योंकि देखो जो इसराइल के लोग हैं वो जूज हैं। वहाँ पे जो रिलीजन है जुडाइज्म, वो सबसे बड़ा रिलीजन है, जूस कहते हैं उन्हें, जो जुडाइज्म को फॉलो करते हैं। और ये इस्लाम को फॉलो करते हैं। ये ट्रेडिशनली में आपस में नहीं बनती। और दूसरा इन सारे देशों का ये मानना है, देखो ये जो इसराइल की ज़मीन है ना, इन सब का मानना है कि ये पूरा देश सिर्फ़ पैलेस्टाइन होना चाहिए, इसराइल होना ही नहीं चाहिए। तो इन्होंने तीन बारी इसराइल के साथ मिलके वॉर तक की है। इसराइल हारा नहीं, झुका नहीं, ठीक है, पर अब फाइनली लॉन्ग टर्म, क्योंकि इसराइल दुनिया में ना टेक्नोलॉजी के फ़ील्ड में, स्टार्टअप के फ़ील्ड में लगातार ग्रो करता जा रहा है बहुत तेज़ी से। इसके चलते हुए ये सारी कंट्रीज़ कहीं ना कहीं इसराइल से अपने रिलेशंस ग्रो करती जा रही है, ठीक है। तो ये सारा स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ़ व्यू से। दूसरा, सीरिया जैसी कंट्रीज़, इराक जैसी कंट्रीज़ जहाँ से इस्लामिक स्टेट राइज हुई थी, तो ये एक भी रहता है, क्योंकि देखो आज इंडिया को इमीडिएटली कोई खतरा नहीं है यहाँ से, पर हो सकता है, ठीक है। इस कारण इंडिया को भी यहाँ पे नजर रखनी पड़ती है, ठीक है। क्लियर है। इनमें से कई कंट्रीज़ स्टेबल भी नहीं है, मतलब इराक, सीरिया, लेबनान, ये सारी कंट्रीज़ स्टेबल भी नहीं है। तो यहाँ से आ, कभी भी टेररिज्म बढ़ के <clears throat> ऑब्वियसली अगर फैलता है तो उसका असर इंडिया तक भी आ सकता होता है। तो इस कारण इंडिया को इसलिए भी केयरफुल रहने की जरूरत होती है। ये था सारा का सारा एशिया का मैप। हम्म अच्छा, एक फैक्ट बता दूँ, ये अंडमान एंड निकोबार इंडिया से इतनी दूर है, और अगर देखो इंडोनेशिया से तो इतने पास है, म्यांमार से इतनी पास है, इन सबको क्यों नहीं बिलोंग करते और इंडिया को क्यों बिलोंग करते? देखो ब्रिटिश ये सारे एरिया पे कॉन्कर कर, कंट्रोल करते थे, पर बेसिकली जो यहाँ पे फोर्सेस रखी हुई थी, और दूसरी चीज जब ब्रिटिश ने ये सारे के सारे डिवीज़न किए ना, देखो एक टाइम पे बर्मा, म्यांमार जो था उसका पुराना नाम बर्मा था, वो भी इंडिया से जुड़ा हुआ था। ब्रिटिश ने जब सारी दुनिया की कंट्रीज़ को बांटा है ना, ओरिजिनली ये इंडियन एम्पायर का ही पार्ट था म्यांमार, ये बाकी नहीं थे, इंडियन एम्पायर का पार्ट था म्यांमार और आपके अंडमान भी, ठीक है। तो आपके इंडिया को इंडिपेंडेंस देने से पहले बर्मा को अलग कर दिया उन्होंने। उसका मेन कारण ये था कि देखो वो एक ऐसा एम्पायर आजाद नहीं करना चाहते थे जो बहुत बड़ा हो अपने साइज़ में।
और इस पूरे एरिया बे ऑफ रह जाता है इसके ऊपर, तो इस कारण उन्होंने तोड़ दिया। दूसरा, अंडमान एंड निकोबार भी इसी कारण म्यांमार को नहीं दिए हुए, ताकि इस एरिया के अंदर म्यांमार या इनमें से किसी की डोमिनेंस ना हो, इंस्टेड वो इंडिया के पास। और ट्रेडिशनली क्योंकि इंडिया की फोर्सेस ही वहाँ पे लोकेटेड थी वर्ल्ड वॉर टू से, तो ऑब्वियसली बहुत ही ज्यादा इनकन्वीनियंट होता किसी और को पहले सारा चार्ज टेक ओवर करना और वो सब कुछ। इसलिए भी स्ट्रैटेजिक तौर पे इंडिया को ही दे दी गई है, क्योंकि इंडिया की फोर्सेस ही वर्ल्ड वॉर टू के टाइम से वहाँ पे आपकी पोजीशन थी। ठीक है, तो ये सारे के सारे आपके मेन फैक्टर थे। ठीक है, ये था ये लेक्चर।